Hello everyone, welcome to our YouTube preparation channel. दोस्तों मैं रुबेल और मैं आज आप सबके सामने B.Ed Entrance Assam university silchar 2024 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू लेके आया हूँ। One issues and trends in education. So issues and trends in education के ऊपर मैंने बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू लेके आया हूँ। सो आप लोग पूरा वीडियो एंड तक देखना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और देखो online classes शुरू हो गया for B.Ed Entrance Assam university silchar 2024 का। सो आप लोग जल्दी से जल्दी Rubel Sir Academy ज्वाइन कर लो। ज्वाइन करने के लिए आपको monthly fees only 200 rupees पे करना होगा थ्रू upi यानी फ़ोनपे, जीपे या पेटीएम से 9101467653 इस नंबर पे पे करके इसका screenshot मेरे watsapp नंबर पे भेज देना। मेरा watsapp नंबर है 9101467653। और जल्दी से जल्दी आप लोग Rubel Sir Academy ज्वाइन कर लो, क्योंकि देखो एग्जाम लास्ट ईयर भी अगस्त महीने में हुआ था। सो इस बार भी कह सकते हैं अगस्त महीने के फर्स्ट वीक पे या सेकंड वीक पे हो जाएगा। सो आप लोग तैयारी शुरू कर दो और जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लो। देखो number 1 question, Arohan scheme is for. So options are primary education, option B secondary education, option C higher education या option D none of the above. कौन सा राइट आंसर होगा? आरोहन स्कीम। सो ये आसाम का स्कीम है देखो। सो इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन बी यानी सेकेंडरी एजुकेशन। ये याद रखना, ये सेकेंडरी एजुकेशन के लिए आरोहन स्कीम लाया गया। क्वेश्चन नंबर 2 देखो, डिस्ट्रिक्ट प्राइमरी एजुकेशन प्रोग्राम यानी डीपीईपी, इसका भी फुल फॉर्म याद रखना, डीपीईपी का district primary education programme was launch in the year, ये कौन से साल पे इस, ये लॉन्च हुआ था? Option A 1990, option B 1994, option C 1998 या option D none of the above. So इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन बी यानी 1994। ये याद रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सब। District primary education programme DPEP ये लॉन्च हुआ था 1994 पे। क्वेश्चन नंबर 3, यशपाल कमेटी, ये 2009 पे मतलब कह सकते हैं अपॉइंट किया गया था यशपाल कमेटी को। So options are, uh, secondary education, primary education, higher education या none of the above. So Yashpal committee ये किस लिए है या किस चीज़ के लिए मतलब ये कमेटी बैठाया गया था 2009 पे, ये भी यार याद रखना। सेकेंडरी एजुकेशन, प्राइमरी एजुकेशन या हायर एजुकेशन। सो इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन सी यानी हायर एजुकेशन के लिए। Question number 4, uh, which was the first open university in India? First open university India में कौन सा है? Option are doctor B R Ambedkar open university Hyderabad, ये हैदराबाद पे है, ये भी याद रखना। आ, यशवंतराव चव्हाण महाराष्ट्र ओपन यूनिवर्सिटी या Indira Gandhi national open university, आ, या option D Netaji Subhash open university. So कौन सा राइट आंसर होगा? इग्नो या कह सकते हैं doctor B R Ambedkar open university या यशवंतराव चव्हाण महाराष्ट्र ओपन यूनिवर्सिटी या Netaji Subhash op-, open university. So इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन ए यानी doctor B R Ambedkar open university. ये कहाँ पे है? ये हैदराबाद पे है। और ये कौन से साल पे मतलब कह सकते हैं ये एस्टेब्लिश किया गया था 1982। ये भी आप लोग डेट याद रखना और लिख के रख दो। Question number 5, what are the classes which cover at secondary stage according to the NEP 2020 new curricular structure. So देखो अकॉर्डिंग टू जो एनईपी यानी न्यू एजुकेशन पॉलिसी या नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के द्वारा मतलब जो न्यू करिकुलर स्ट्रक्चर ये लाया गया। सो ये सेकेंडरी स्टेज ये कौन सा मतलब कह सकते हैं क्लास कवर करता है या क्लास देखो क्लास सिक्स टू नाइन या क्लास नाइन टू ट्वेल्व या क्लास सिक्स टू एट या option D class eleven to and to eleven to twelve. So इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन बी यानी क्लास नाइन टू ट्वेल्व। ये न्यू करिकुलर स्ट्रक्चर ये सेकेंडरी स्टेज पे क्लास नाइन टू ट्वेल्व तक है। सो आज के लिए इतना ही। Thank you so much. आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और देखो बस तीन चार मिनट का वीडियो है, पूरा वीडियो एंड तक देख लेना और जल्दी से जल्दी Rubel Sir Academy ज्वाइन कर लो। Thank you so much.